नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, एक मेल हथेली है हमारे सामने और आपकी हथेली में जो करियर और धन की रेखा है वो चंद्रमा से निकल करके और आपके भाग्य स्थान पर पहुँच रही है। और भाग्य स्थान में अगर आप देखेंगे तो ये दो भागों में इस प्रकार से जो है विभाजित हो रही है। लेकिन दो भागों में जो विभाजित हो रही है वो पचासवें वर्ष के बाद हो रही है। ये रेखा बता रही है कि करियर और धन के मामले में अस्थायित्व पैंतालीसवें वर्ष से आएगा और कहीं ना कहीं पैंतालीसवें वर्ष में आपको रास्ता मिल जाएगा, आप अपने व्यवसाय की तरफ चले जाएंगे, बहुत बड़ा व्यापार आप करने बैठ जाएंगे, व्यापार के राजयोग आपके हथेली में हैं, कहीं ना कहीं आपको रास्ता मिल जाएगा। चाहे आप नौकरी भी कर रहे होंगे तो भी आप व्यापार में जाएंगे, व्यापार में उत्कृष्टता हासिल होगी आपको। और पचासवें वर्ष के बाद आपको दो तरफा धन का अर्जन होने बैठ जाएगा। पैंतालीसवें वर्ष से जब करियर और धन के मामले में अस्थायित्व आने बैठ जाएगा तो निश्चित रूप से प्रत्येक दिन अपनी योग्यता, अपने मस्तिष्क शक्ति, अपने पराक्रम के अनुसार आपको पैसा मिलेगा। प्रत्येक दिन धन का अर्जन करेंगे, आपको वाहन का सुख मिलेगा, आपको अपने मकान का सुख मिलेगा, घर का जिसे कहते हैं, और आपको अपने व्यवसाय का सुख मिलेगा। और ज़्यादातर संभावना ये है कि पूर्ण रूप से नौकरी से निवृत्त होके आप व्यापार में चले जाएंगे। अगर नौकरी करते भी हैं तो फ्री हैंड करेंगे, मानी कोई चिंता वाली बात नहीं होगी। एक शौकिया तौर पे आप नौकरी करेंगे। आपके जो हथेली में है वो बिजनेस है, लेकिन है पैंतालीसवें वर्ष से, उससे पहले जो है व्यापार नहीं है। अगर आप जाएंगे भी तो उसमें वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम यश नहीं होगा, वो पैसा नहीं होगा जो होना चाहिए, केवल आप बेस रख पाएंगे। लेकिन पैंतालीसवें वर्ष से आपके भाग्य में व्यापार बहुत अच्छा है, आपकी हथेली में व्यापार बहुत अच्छा है। और जहां पैसों के मामले में समृद्धशाली व्यक्तित्व रहेगा, बहुत समृद्धशाली बनेंगे, वहीं व्यापार के मामले में एक पहचान बनाते चले जाएंगे। ये आपकी करियर और धन की रेखा है।
अब यहाँ पे देखेंगे इस चीज को पुष्ट कर रही है आपकी अंगूठे की लाइनें, क्योंकि अंगूठे में जो लाइनें बनती हैं वो शुक्र पर्वत से प्रभावित होती हैं। और शुक्र पर्वत किस चीज़ के लिए होता है? कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए, सुखद जीवन के लिए शुक्र पर्वत का पुष्ट होना, सुंदर होना बहुत अच्छा होता है। शुक्र पर्वत भौतिक सुख सुविधाओं को दिखाता है, शुक्र पर्वत आपके धन को दिखाता है, शुक्र पर्वत आपके सुखों को दिखाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिएगा जो आपका अंगूठा है ये, इसमें निश्चित रूप से देखिएगा कि लगातार जो है तीन कट स्पेशल बन रहे हैं, स्पष्ट तरीके से बन रहे हैं। और करियर और धन की रेखा आपकी जो है चंद्रमा से निकलकर शनि पर पहुंच रही है। दोनों ग्रहों का दृष्टिगोचर इसमें हो रहा है, ठीक है ना। और अंगूठे पे इस प्रकार से कट बन रही है। जीवन काल के 45वें वर्ष में क्या करेंगे, कहीं ना कहीं अचानक आपको तरक्की की ओर ले जाएंगे, आपको जीवन में अचानक तरक्की मिलेगी। ये इसको दिखाती है 45वें वर्ष से। 45वें वर्ष क्रॉस होते ही जो है जीवन में ये तरक्की को दिखाती हैं। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है। देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, आपके जो प्रश्न पूछे हुए हैं उनका मैं केवल उत्तर दे रहा हूं, विश्लेषण करके उन क्वेश्चनों को जो है दोहरा नहीं रहा हूं, बता नहीं रहा हूं कि क्या प्रश्न आपने किए हैं। आप खुद उत्तर सुन करके उन प्रश्नों का उत्तर जान लेना, मैं प्रश्न नहीं कहूँगा क्योंकि आपने बहुत बड़ी एक जिसको स्टोरी कहते हैं वो लिख डाली है। मैं उसका सिर्फ उत्तर दूंगा, विश्लेषण करूंगा, प्रश्न नहीं कहूंगा। यहाँ पे देखिएगा, करियर और धन के रेखा के बारे में बता दिया मैंने। अब इन रेखाओं को पुष्ट करनी ये कट अंगूठे के, अचानक जीवन में तरक्की मिलेगी, धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीजों में ये बढ़ोतरी को दिखा रहा है। निर्धनता आपके अंदर नहीं आएगी, गरीबता आपके पास नहीं आएगी, लेकिन आपको ईगो प्रॉब्लम से बचना होगा। जब आप कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ते जाएंगे तो ईगो प्रॉब्लम भी आपके पीछे पीछे आ जाएगी। अपनी मस्तिष्क चातुर्य के बल पर इससे दूर रहना है, इससे संभल कर रहना है, क्योंकि एक साइड से ये सीढ़ी चढ़ेगी तो दूसरी साइड से धार्मिकता भी आपके आगे आगे चलती जाएगी।
आप धार्मिक बहुत ज़्यादा हो जाएँगे, धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने बैठ जाएँगे, दान पुण्य से संबंधित चीज़ों में अच्छे कार्य करते बैठ जाएँगे। धन के लिए पैंतालीसवें वर्ष से आपका अंगूठा बहुत अच्छा कहलाएगा। व्यवसाय इत्यादि चीज़ों को ये दिखाता है। और आप पैंतालीसवें वर्ष के बाद, पैंतालीसवें वर्ष के बाद अगर व्यवसाय करते हैं तो व्यवसाय में अपार सफलता आपको हाथ लगेगी, ये बता रहा है अंगूठा। ठीक है, दो चीज़ें हमने बता दिया है। अब थोड़ा सा जो है अंगूठे के बारे में ही एक दो चीज़ें और जान लेते हैं, फिर और चीज़ों पे जाते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे आपका अंगूठा जो है इस प्रकार से है और यहाँ पे हड्डी ज़्यादा निकली हुई है, ठीक है ना, इस प्रकार से ये हो, और ये हड्डी को जो है ज़्यादा निकाल रहा है। तो ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि जीवन काल के कहीं ना कहीं जो है बयालीस तिरतालीस वर्ष तक संघर्ष कहीं ना कहीं जन्म लेता है, धन हानि को दिखाता है। बेवजह की धन हानियाँ होने बैठ जाती हैं जिसका कोई फायदा नहीं मिलता व्यक्ति को, वो उस प्रकार की धन हानि को ये दिखाता है। और बयालीसवें वर्ष तक व्यक्ति को ऐसी स्थिति में व्यवसाय नहीं करना चाहिए। ये व्यवसाय में भी नुकसान को दिखाता है। अगर कोई व्यक्ति की अंगूठा इस प्रकार से हो, अगर वो व्यवसाय करता भी है तो पार्टनरशिप में व्यवसाय न करना चाहिए। हर एक बात याद रखनी चाहिए, ऐसे लोगों को खूब मेहनत के बाद ही धन आता है ऐसे लोगों के पास। और जैसे जैसे समय बढ़ता है, पीठ का दर्द, घुटने का दर्द, कमर की प्रॉब्लम की संभावना को ये दिखाता है। तो इसके लिए योगा है, प्राणायाम है, व्यायाम है, ये चीज़ें करते रहना चाहिए, जिसको वर्कआउट कहते हैं। और ख़ासकर ऐसे में जीवन में धन कमाने की स्थिति थोड़ी सी लेट बनती है। ज़्यादातर लोगों की बयालीसवें वर्ष के बाद से ही धन की स्थिति अच्छी होने बैठ जाती है, लेकिन ऐसा अंगूठा वाला छप्पनवें वर्ष के बाद एक स्वर्णिम जीवन जीता है, लग्जरियस जीवन। लेकिन आपकी करियर और धन की रेखा पैंतालीसवें वर्ष से ये चीज देती हुई दिखाई दे रही है, अस्थायित्व देता हुआ दिखाई दे रहा है, वहीं इसके कट भी इस चीज को बता रही है, ठीक है ना। अब आपका जो है, जो दो व्यवसाय वाला सवाल हो गया, नौकरी वाला सवाल हो गया, तरक्की वाला सवाल हो गया, ठीक है। अब दूसरा सवाल आपका लेते हैं, ठीक है ना, कोशिश करते हैं लेने की। अब यहाँ पे देखिएगा आप, आपका बृहस्पति पर्वत शनि की तरफ भाग रहा है, ठीक है ना। बृहस्पति पर्वत जो प्रथम आचार्य हैं हमारी हथेली में बैठने वाले, वो शनि की तरफ भाग रहे हैं। और आप अगर देखेंगे यहाँ पे एक रेखा इस प्रकार से आके और हृदय रेखा में समाहित हो रही है, ठीक है ना। एक रेखा यहाँ से आके हृदय रेखा में समाहित हो रही है मंगल से। और आपका विवाह रेखा देखें, बहुत सारी रेखाएँ काट रही हैं यूरिन रेखा को, विवाह रेखा को। देखो, जब बृहस्पति शनि की तरफ झुकता है तो पारिवारिक समस्याओं को जन्म देता है। परिवार को लेके बहुत ज़्यादा चिंता व्यक्ति को करनी पड़ती है या पारिवारिक समस्याएँ जन्म लेता है। जब मंगल से कोई रेखाएँ हृदय रेखा में मिल जाए, आगे न बढ़े, तो दाम्पत्य जीवन का जो सुख है उस सुख को व्यक्ति भोग नहीं पाता है, चाहे परिस्थिति कुछ भी हो, ठीक है ना। उस सुख का भोग व्यक्ति को नहीं मिल पाता है। और जब बृहस्पति भी ऐसा हो, मंगल भी इस प्रकार से हो और यूरिन रेखा को भी रेखाएँ काट रहे हो, तो तलाक तक का मामला भी आ जाता है। और ऐसी स्थिति बनती है कि इसमें व्यक्ति इसी में जो है फंसता चले जाता है, रास्ता नहीं निकल पाता है और धन व्यक्ति का हमेशा खर्चा हो जाता है, मानसिक तौर पे परेशान हो जाता है, शारीरिक तौर पे परेशान हो जाता है और व्यक्ति बहुत ज़्यादा मानो ऐसा लगता है कि परेशानियाँ जा ही नहीं रही हो जीवन से। क्या करना चाहिए? इसके लिए जो उपाय है वो मैं विधिवत तरीके से आपको आपके व्हाट्सअप नंबर पे भेज रहा हूँ, उसी विधि से करिएगा, निश्चित रूप से इस परेशानी से छुटकारा पाने का आपको रास्ता मिल जाएगा और जीवन बदलते देर नहीं लगेगी। हाँ, जो एक्चुअल खुशियाँ मिलेंगी, जो एक्चुअल तरक्की मिलेगी, जो जीवन में गाड़ी आगे बढ़ बढ़ने को एकदम रफ्तार पड़ेगी पकड़ेगी, वो पैंतालीसवें वर्ष से है। उसके पहले कुछ ना कुछ थोड़ी सी चीज़ें हो, लेकिन आंशिक रूप से हो, लेकिन आपको झेलना ही पड़ेगा, ठीक है ना। लेकिन पैंतालीसवें वर्ष से जीवन में चाहे कोर्ट कचहरी का मामला हो, चाहे जो है दाम्पत्य जीवन का मामला हो, चाहे पैतृक संपत्ति का मामला हो, सभी मंगल से देखे जाते हैं, ठीक है ना। चाहे कुछ भी जीवन में परेशानी चल रही, स्वतः ही हल होने बैठ जाएँगे जीवन काल के पैंतालीसवें वर्ष से। तो आपको धैर्य रखकर जो है उपाय करने हैं, धैर्य रख के अपने रास्ते पे चलना है। निश्चित ही जीवन में अगला कदम जो आएगा वो आपके पक्ष में आएगा, ठीक। अभी स्थितियाँ जो है बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं हैं, क्योंकि हथेली में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति जो है ज़्यादा अच्छी नहीं कहा जा सकता है।
अब यहाँ पे देखिएगा चंद्रमा, चंद्रमा है मन का कारक, ठीक है ना। ये मन पे बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है और सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की क्षमता रखता है। यहाँ पे अनबैलेंस है, यह कह रहा है कि वर्तमान में आपका मन गड़बड़ रहेगा, मानसिक परेशानी से ग्रसित होंगे, कई बार बहुत ज़्यादा भावुकता आ सकती है, बात बात पर आंख से आंसू बह सकते हैं, इस बात की जो है संभावना ज़्यादा है, या इमोशनली परेशान हो जाते हैं। चंद्रमा के इस प्रकार से कमज़ोर होने से, इस प्रकार से अनबैलेंस होने से मन अच्छा नहीं रह सकता है। मन मन बेचैन रहेगा, मन खराब रहेगा, मन काम में नहीं लगेगा, मन उलझन में रहेगा, मन कंफ्यूजन में रहेगा। एक तरह से कहते हैं मन खराब रहना। और मन से सीधा जुड़ा हुआ होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, इसलिए मन सही नहीं होगा तो कुछ समय बाद से जो है पेट की भी दिक्कतें आनी बैठ जाती हैं। नींद आने में भी दिक्कतों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है और इस समय चंद्रमा आपका ज़्यादा अच्छा नहीं कहा जाएगा। इस चीज़ को आपका चंद्रमा बता रहा है, ठीक है ना। लगभग देखा जाए तो सभी सवालों का एक तरह से उत्तर आपको मिल गया है। अब आगे जो विश्लेषण करेंगे उसमें पूरा उत्तर आपको मिल जाएगा। हाँ, हथेली के विश्लेषण से महत्वपूर्ण होता है उपाय, इसका सॉल्यूशन। अगर सॉल्यूशन हो जाए तो उसके बाद जो है उस विश्लेषण का महत्व रहता है। तो हम आपको वो सॉल्यूशन देंगे। अगर आपने विधिवत तरीके से एक वैज्ञानिक ढंग से उसको कर लिया तो निश्चित रूप से बदलाव होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और जादुई तरीके से जीवन में निखार आएगा। लेकिन वो करने के ऊपर बात है, आप किस प्रकार से करते हैं। अब आपकी हथेली को थोड़ा सा जो है ढंग से देखा जाए, देखेगा यहाँ पे ये केतु का क्षेत्र है, इसको जो है हम मणिबंध प्रदेश कहते हैं। और ज्योतिष शास्त्र में इस केतु के क्षेत्र को सबसे महत्वपूर्ण स्थान माना गया है। ये मोक्ष का कारक है, ये मुक्ति का कायक कारक है। जैसे सिद्ध महात्मा होते हैं ना, पहुंचे हुए सिद्ध, वो मुक्ति परिनिर्माण को प्राप्त करते हैं ना, ये इसी का द्योतक है। ये बताता है कि पूर्व जन्म में आपने क्या कर्म किए हैं, ये बताता है इस जन्म में आपके कर्म कैसे रहेंगे और आपका आने वाला जन्म किस प्रकार का होगा। ये स्पष्ट तरीके से बताता है, क्योंकि ये केतु का क्षेत्र है, मोक्ष और परिनिर्माण का क्षेत्र है।
यहाँ पे आप देखेंगे तो ये दूषित अवस्था में यहाँ पे दिखाई दे रहा है, बहुत अच्छी अवस्था में नहीं है। तो कुछ समय तक कोई ना कोई चिंता बनी रहेगी, कोई ना कोई उलझन बनी रहेगी और कहीं ना कहीं संघर्ष भी दस्तक आपके जीवन में देती रहेगी। स्पष्ट करें कुछ समय तक और लगभग पैंतालीसवें वर्ष तक ये स्थिति कहीं ना कहीं यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे देखिएगा कि ये रेखा यहाँ पे इस तरह से जो है है और ये पहली रेखा मणिबंध की है, इसको कहते हैं स्वास्थ्य की रेखा। ये आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपके आरोग्य के बारे में, आपके तंदुरुस्ती के बारे में बताती है। ये रेखा बता रही है कि कहीं ना कहीं चाहे मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, कुछ समय तक बहुत अच्छा नहीं कहलाएगा। मानी शारीरिक स्वास्थ्य ठीक भी रहा तो कहीं ना कहीं मानसिक स्वास्थ्य जो है तनावपूर्ण रहेगा। अगर शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य ठीक रहा तो दौड़ा धूपी का उलझन भरा कुछ ऐसा काम होगा जिससे कहीं ना कहीं परेशान करने वाली चीज़ें कुछ समय तक रहेंगी। ये इस चीज़ को बता रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा कि ये दूसरी रेखा है और दूसरी रेखा आपकी इस प्रकार से जा रही है, ठीक है ना। ये है साफ सुथरी रेखा, लेकिन बीच में इसमें यौ का आकार बन रहा है, ठीक है ना। इसको संपत्ति की रेखा, इसको धन की रेखा बता कहते हैं। ये धन के बारे में बताती है, आपकी संपत्ति के बारे में बताती है। और ये रेखा बता रही है कि पहले व्यक्ति ने कितनी भी अच्छी संपत्ति जोड़ ली होगी, लेकिन जीवन काल के मध्य काल में कुछ ऐसा होता है कि सब कुछ ज्यादातर गंवाना पड़ता है। ये आपकी हथेली में है, आगे नहीं दिख रहा है, यहाँ ठीक है, तो इसका मतलब है आप फिर संघर्ष करके ऊंचाइयों को हासिल करेंगे, फिर से संघर्ष करेंगे, फिर से मेहनत करेंगे, फिर से कहीं ना कहीं जो है उस रुतबे को, उन ऊंचाइयों को आप हासिल करेंगे। लेकिन अभी जो बीच का समय है, लगभग आपने सभी कुछ खो दिया है, ठीक है ना। कुछ ना सब कुछ आपको ज़्यादातर गंवाना पड़ गया है बेवजह का, ये उस चीज़ को दिखा रहा है। अब तीसरी रेखा देखिएगा, ये दूसरी है, ये तीसरी रेखा, ये रेखा सुख की है, ये अच्छी बढ़ रही है, मतलब आने वाले समय में सुखों में वृद्धि होगी। अत्यंत श्रेष्ठ रेखा है। आने वाले समय में जो है कहीं ना कहीं जो है सुख में अत्यंत श्रेष्ठ वृद्धि होगी। अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का, अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख आपको प्राप्त होने वाला है, क्योंकि फिर ये रेखा भी अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था में आ रही है।
अब एक अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था में और रेखा है, आप देखेंगे कि एक चौथी रेखा भी आपके हथेली में आ रही है। ये रेखा होती सम्राट रेखा। अगर ये रेखा फलित अवस्था में आ जाए, अब कैसी फलित आएगी देखिएगा। ये पहली रेखा भी अगर स्पष्ट हो जाती है तो इसके ऊपर निर्भर करेगा कि ये रेखा कैसी है। अगर ये रेखा स्पष्ट हो गई इस रेखा की तरह तो ये रेखा फलित हो जाएगी। ये आप अपना हाथ देखते रहना। इसके लिए मैं योग ध्यान क्रिया आपको दे दूंगा। अगर ये रेखा स्पष्ट हो गई तो चौथी रेखा फलित होगी, फिर क्या होगा? सम्राट योग का निर्माण हो जाएगा, यानी राजमुद्रिका आपके पास होगी। चाहे अपना व्यवसाय करें, चाहे नौकरी करें, आपके पास अधिकार होगा। जिधर जिधर आप मुड़े, जिधर जिधर आंख उठाए, वो काम होके रहेगा। बड़ी बड़ी पदवी आपको हासिल हो सकती है या अपने क्षेत्र में बहुत उन्नत शिखर पे पहुंच जाएंगे। आपका कहना सबका कहना रहेगा, आपका करना सबका कर्म करना होगा। आपका सब कुछ अपना समझकर बाकी सब लोग भी आपका अनुकरण करने बैठ जाएंगे। ये आपकी मणिबंध की रेखा कह रही है, लेकिन अभी इसका कोई भविष्य फल नहीं है कब ये उन्नत स्थिति में आएगी। ये इस रेखा के ऊपर निर्भर करेगा, ठीक है ना। लेकिन योग बन रहा है, इसमें कोई संशय नहीं है, योग जरूर बन रहा है, ठीक है ना। आपको चाहिए ईश्वर की पूर्ण रूप से शरणागति चले जाएंगे। अपने जो इष्ट देव है, आपके एलिमेंट के हिसाब से, जो आपका तत्व है उसके हिसाब से भगवान नारायण, विष्णु भगवान जो पालन करता है सृष्टि के, वो आपके इष्ट देव है, लक्ष्मी नारायण। तो लक्ष्मी या नारायण दोनों की पूजा करें तो लक्ष्मी स्वयं आएगी, स्वयं आपको जो है, लक्ष्मी किस रूप में आएगी भाई? ऊपर से पैसे तो टपकेंगे नहीं, आपको कुछ ना कुछ रास्ता मिलेगा कि आप व्यापार की तरफ जाओ या फलानी नौकरी की तरफ जाओ, जिसमें इस प्रकार का जो है पैसा आ जाए आपके पास कि उत्कृष्टता हासिल हो, नाम यश हो। अब देखिएगा व्यक्ति का मन काम करने के लिए कब करेगा? कहीं ना कहीं जब उसके घर में भी अस्थायित्व तो हो, जिम्मेदारियां हो उसके पास, कुछ ना कुछ उसको सुख हो, और उसमें भी दाम्पत्य जीवन का सुख हो या अपने माँ बाप का सुख हो, अपने बच्चों का सुख हो, तभी तो उसका मन करेगा काम करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, धन कमाने के लिए, ठीक है ना। तो ये सुख भी प्राप्त होंगे। सुख की रेखा जो है स्पष्ट अवस्था में है, पहली रेखा आ जाएगी तो वो तीसरी रेखा बन जाएगी, तो अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का, अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख मिलेगा। तो चीज़ें कहीं ना कहीं पैंतालीसवें वर्ष से अच्छी स्थिति में आ रही है।
जीवन का जो कष्ट है, जीवन का जो संघर्ष है, जीवन की जो उठापटक है, जो उलझन है, जो उसी बीच में ही रेंग रहे हैं, उस स्थिति से उभर कर आप बाहर आ जाएँगे। हर चीज का एक रास्ता मिलना शुरू हो जाएगा। क्या करना है, उपाय विधिवत तरीके से करने हैं, अन्यथा चीजों में फंस जाएँगे, ये बात जरूर है। लेकिन उपाय करने पे आपका जीवन निखर जाएगा, ये भी निश्चित है। अब देखिएगा, आपकी ये उंगली सीधी खड़ी है लेकिन ऊपर से इस तरह से मुड़ रही है। देखा ना आपने, किसकी तरफ? शनि की तरफ। ये बात निश्चित है कि धार्मिक भावनाएँ आपके अंदर बहुत अच्छे रूप में है। अपने आराध्य के प्रति जो है समर्पण की भावना है, ईश्वर में पूरा विश्वास है। ये आपकी जो है बृहस्पति की उंगली बता रही है। मिडिल फिंगर आपका बहुत लंबी है, एकदम सीधी खड़ी है। कर्म पे विश्वास करने वाले व्यक्ति हैं, मेहनत के महत्व को जानते हैं और मेहनत करने में कायरता नहीं है। एक कुशल व्यक्तित्व आपका यहाँ पे है मेहनत के मामले में। हर दम मेहनत करने के लिए तत्पर रहते हैं, चाहे वो शारीरिक मेहनत हो, चाहे वो मानसिक मेहनत हो। मेहनत करने में कहीं भी कोई कायरता नहीं दिखाई दे रही है। अब देखिएगा, इन दोनों के बीच में जो है तीसरे पौरवे पे बहुत बड़ा गैप है। ये जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक धन के मामले में तीन चीजों में से एक चीज रखता है। या तो खर्चीला स्वभाव व्यक्ति का रहता है, या धन के मामले में संघर्ष रहता है, या तो धन का महत्व व्यक्ति समझ नहीं पाता है। इन तीन चीजों में से एक चीज जरूर रही होगी आपकी जीवन में पैंतीसवें वर्ष तक। अब ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है यहाँ पे शनि की तरफ, और ये है आपकी रिंग फिंगर जिसको हम कहते हैं सूर्य की उंगली। और जब सूर्य की उंगली शनि की तरफ ढले तो यश पाने की इच्छा को बताती है कि व्यक्ति के मन में यश पाने की प्रबल इच्छा है। व्यक्ति के मन में अपने जीवन में चल रहे तूफान से उभरने की प्रबल इच्छा है। व्यक्ति के मन में नाम और यश पाने की इच्छा है बहुत बड़े रूप में, और वर्तमान में यही इच्छा आपका सूर्य पर्वत आपको सूर्य की उंगली के रूप में बता रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा, ये उंगली और सूर्य की उंगली दोनों बराबर हैं, बिल्कुल बराबर हैं और दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। ये बता रही है कि वर्तमान में आपको धन और यश की भूख है, आपको पैसा और सम्मान बहुत जरूरी हो गया है आपके लिए, और इस समय कहीं ना कहीं मात्र जीवन का लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है आपके मामले में।
अब यहाँ पे जो सबसे छोटी उंगली अगर देखें तो ये पूरी रूप से झुकी हुई दिखाई दे रही है और रिंग फिंगर की तरफ। धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा आपके अंदर है, पैसा कमाने की ललक बहुत ज़्यादा आपके अंदर है, इस बात को ये बता रही है, लेकिन ये पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही। क्या करना है, यहाँ तक थोड़ा नाखून बढ़ाना है, जिससे कहीं ना कहीं अपने को व्यक्त करने की क्षमता आपके अंदर आ जाएगी। वाणी की शक्ति बहुत जो है तीव्र होगी, मनोवांछिक जो मनोवैज्ञानिक क्षेत्र में है उसमें माहिरता हासिल हो जाएगी, केवल थोड़ा सा नाखून बढ़ाने पे। अब यहाँ पे देखिएगा, ये पूरी तरह से झुक रखा है, ये झुक रखा है, ये झुक रखा, सभी का झुकाव वर्तमान में मिडिल फिंगर की तरफ है। और जब सभी उंगलियों का झुकाव मिडिल फिंगर की तरफ होता है तो शनि की जो नेचुरल गुण हैं नेगेटिव वाले, वो ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। और ऐसी स्थिति में भाग्य का जो साथ है वो पूरी तरह से व्यक्ति को नहीं मिल पाता है। और ऐसे में व्यक्ति कई बार दुखी सा हो जाता है। जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियां नहीं रहती है, खुशियों में बहुत ज़्यादा कमी आ जाती है। कामों में विलंबता आना, कार्यों में अड़चन आना, खुशियों में कमी आना, कई बार बहुत ज़्यादा दुखी, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाना, बेवजह की चिंताओं का आ जाना, इस चीज़ को ये दिखाती है। और ऐसे में कई बार व्यक्ति के अंदर वैराग्य की भावना भी जन्म लेने लगती है, इस चीज़ को भी ये बताती है। हृदय की लकीर, हृदय की लकीर इस तरह से जाती हुई और आचार्य बृहस्पति से युक्ति बना रही है, अत्यंत श्रेष्ठ। और नीचे देखेंगे आप दो भागों में इस तरह से बंट रही है। ये जब होता है तो व्यक्ति अपने पेरेंट्स की बहुत अच्छी सेवा करना चाहता है, मानी मन में ध्येय रहता है उसका कि बहुत अच्छी सेवा अपने माँ बाप की की जाए। ये अत्यंत श्रेष्ठ गुणों से युक्त होती है। अब यहाँ देखिए, देखिएगा ये बृहस्पति से मिल रही है तो आपके अंदर ये अच्छे गुणों को दे रही है। आने वाले समय में जब पैंतालीसवें वर्ष के बाद से भाग्योदय की स्थिति आएगी तो निश्चित रूप से चाहे आप व्यापार करें, चाहे आप नौकरी करें, चाहे आप और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन आप व्यतीत करेंगे। चाहे अभी कैसी भी पोजीशन है आपकी, कैसी भी परिस्थिति है आपकी, लेकिन गुरु और जो है हृदय रेखा का मिलन आपको जो है राजा के समान जीवन जी, जीने को सफल करेगा। यहाँ से देखेंगे एक रेखा इस तरह से जो है यहाँ पे मिल रही है और एक विष्णु का तिलक बना रही है। ये साफ बता रही है कि आपके एलिमेंट के हिसाब से आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान विष्णु हैं।
लक्ष्मी नारायण जी हैं। जितना आप समर्पण उनके अंदर करेंगे, जितना आप उनकी चरणों में रहेंगे, जीवन काल में जीवन उतना ही दिव्य और उतना ही जो है भव्य होगा। ये आपकी हथेली जो है यहाँ पे कहती हुई नजर आ रही है। अब चलते हैं हम मस्तिष्क रेखा की तरफ। यहाँ पे आप देखेंगे आपकी मस्तिष्क रेखा इस तरह से घूम के जा रही है और मध्य चंद्रमा पे समाहित हो रही है। ये आपकी क्रिएटिविटी को बताता है कि आप क्रिएटिव हैं। जीवन में आपको जो है लंबी और हवाई यात्रा का मौके मिल सकते हैं और एक विवेकवान व्यक्तित्व है, बौद्धिक स्तर आपका अत्यंत श्रेष्ठ है। इस चीज को ये बता रहा है। जीवन की रेखा आपकी इस तरह से जारी है और केतु पे पहुंच रही है। देखिएगा, शास्त्र में जो कुछ भी लिखा होगा, बुकों में जो कुछ भी लिखा होगा वो अलग चीज है, लेकिन जो मैंने हथेलियों का विश्लेषण किया है और इस प्रकार की जीवन रेखा देखी है, तो मैंने ज़्यादातर एक ही परसेंट होगा कि जो नहीं हुआ होगा, लेकिन ज़्यादातर ये देखा कि ऐसा जो व्यक्ति होता है, जातक या जातिका कोई भी हो, ऐसे लोग अपने जन्म स्थान से दूर ही उन्नति कर पाते हैं। जन्म स्थान में उन्नति ना के बराबर करते हैं। जो उन्नति वास्तव में करना चाहिए वो उन्नति नहीं कर पाते हैं। और दूसरी बात, ऐसे व्यक्ति अगर लगातार उन्नति कर भी ले तो उतार चढ़ाव और संघर्ष इनके साथ हमेशा रहता है। हाँ, बड़े शिखर तक पहुंच जाते हैं ये तो निश्चित है, विदेशों तक अपनी धाक जमा देते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव और संघर्ष के साथ ये आगे बढ़ते हैं जीवन में। उसी सीख के कारण जीवन में उत्तम स्थिति में पहुंचते हैं। और कई बार अस्थिरता का सामना भी ऐसे लोगों को करना पड़ता है। लेकिन एक चीज बड़ी श्रेष्ठ है, एक सिद्ध महापुरुष की तरह ऐसे लोगों का इस प्रकार से कर्म होते हैं कि अंत में परिनिर्माण की, मोक्ष की प्राप्ति, मुक्ति की प्राप्ति ऐसे लोगों को हो जाती है। ये भगवान के बहुत बड़ी गुण आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। अब देखेंगे एक रेखा आपकी इस तरह से, एक रेखा इस तरह से यहाँ पे मिल रही है, एक रेखा इस तरह से जा रही है। ये कहीं ना कहीं जो है केतु पर्वत पे ही प्रभाव डाल रही। धार्मिक प्रवृत्ति का इंसान आपको बढ़ा रही, बना रही है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी कहीं ना कहीं अध्यात्म के क्षेत्र में जो है आप उन्नति करेंगे।
अगर आप पूरी तरह से अध्यात्म में उतर गए तो कल क्या होना होगा इसका आभास आपको पहले से ही होने बैठ जाएगा। ये इस प्रकार की रेखाएँ यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ से देखेंगे तो लगातार जो है रेखाएँ इस प्रकार से जो है जाती हुई दिखाई दे रही है। ये इस प्रकार से ये रेखाएँ जो है कहीं ना कहीं बुद्ध की तरफ दौड़ रही हैं। आपके अंदर व्यापारिक गुण बहुत बड़ी मात्रा में है, धीरे धीरे बहुत प्रचंड मात्रा में अवतरित हो रही हैं, उभर रहे हैं व्यापार के गुण, लेकिन व्यापार को ये रेखाएँ नहीं दे रही हैं। चाहे व्यापार होगा भी लेकिन इन रेखाओं की वजह से नहीं है। लेकिन जितनी ये स्पष्ट, सुंदर और बड़ी होती जाएंगी, व्यापार में उतनी ही सफल होने की संभावना को ये बढ़ाएंगे और व्यापार में उन्नति का क्षेत्र उतना ही विस्तृत आपका होता जाएगा। अत्यंत श्रेष्ठ रेखाएं हैं और ये रेखा जो स्पष्ट होती जाएगी और शनि पे बढ़ती जाएगी, इस त्रिकोण को मजबूत करेगी और आने वाले समय में एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन होगा आपके जीवन में। इस चीज़ को ये बढ़ा रही है और भाग्य का पूर्ण सहयोग आपको मिलने वाला है, इस चीज़ को ये दिखा रही है। अत्यंत श्रेष्ठ रेखा है। अब इसके साथ यहाँ पे देखिएगा ध्यान से, ये आपका सूर्य पर्वत है, यहाँ से एक रेखा जारी है, यहाँ से एक रेखा जारी है, यहाँ से एक रेखा जारी है। ये त्रिकोण बना रहा है, लेकिन क्या है कि इस स्तंभ को काट रहा है। यहाँ से ये दो मुखी हो गई है और यहाँ से भी जो है इस प्रकार से कोई रेखा आ रही है, ठीक है ना। ये आपके जीवन में सफलता के स्तर को घटाता है, जीवन में बहुविचार को उत्पन्न करता है। कभी व्यक्ति ये करना चाहता है, कभी वो करना चाहता है, लेकिन उस चक्कर में न इसमें सफल हो पाता है न उसमें सफल हो पाता है। और ऐसी स्थिति आने पर सूर्य दोषयुक्त हो जाता है और ऐसे में जो प्रयास आप किसी भी क्षेत्र में करते हैं वो प्रयास पूर्ण रूप से सफल नहीं होते हैं, कहीं ना कहीं असफल होने की आशंका को ये बढ़ाती हैं। सफलता के स्तर को घटाने का ये कार्य करती हैं और ऐसी स्थिति में व्यक्ति को कर्जा नहीं लेना चाहिए। अगर व्यक्ति कर्जा लेता है तो ज़्यादातर कर्जे के दलदल में फंस जाता है, उससे बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है। ये कर्जे को दिखाता है कि जीवन में व्यक्ति का कर्जा रहने वाला है काफी समय तक।
जब तक करियर और धन की रेखा उसकी एकदम स्पष्ट न हो, तब तक अस्थायी तो न देने बैठ जाए, तब तक कर्जे के लिए व्यक्ति परेशान हो जाता है। और ये कुछ समय तक अभी बना रहेगा। अगर कर्जा होगा तो कुछ समय तक परेशान जरूर करेगा, चाहे मैं कितना भी अच्छा बोल दूं आपको, लेकिन ये सूर्य कुछ समय तक, हमेशा नहीं, बस तीन चार वर्षों तक ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा परेशान करेगा। और ऐसी स्थिति में जब सूर्य इस प्रकार से हो तो जो आप प्रयास करते हैं पूर्ण सफल नहीं हो पाते। जो आप मेहनत करते हैं, जो आप परिश्रम करते हैं, उसका पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट व्यक्ति को नहीं मिल पाता है। जो क्वालिटी आपके अंदर है, जो योग्यता आपके अंदर है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आती हैं। आप व्यापार की तरफ जाओ तो वो विस्तार, वो फैलाव नहीं मिल पाता है, वो नाम यश नहीं मिल पाता है जो वास्तव में मिलना चाहिए। आप नौकरी की तरफ जाओ, वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो। जीवन सहजता से, सरलता से नहीं चलता है, क्योंकि ये साफ बताता है कि आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो कहीं ना कहीं इस सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में नहीं है, जिसके कारण शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य, खुशहाली, उत्साह, ऊर्जा, इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ रही है। क्या करना चाहिए? सूर्य क्रिया। सूर्य क्रिया अगर आप करते हैं और उसका परिणाम अगर आपको मिलता है तो उस क्रिया के परिणाम से आपके शारीरिक चक्कर सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में हो जाएंगे और फिर आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट हो जाएगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। और तब शारीरिक स्वास्थ्य है, खुशहाली है जीवन की, उत्साह है जीवन का, ऊर्जा है जीवन का, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, ये हमेशा आपके साथ होंगे। सूर्य क्रिया का क्या मतलब है? सूर्य क्रिया का मतलब है अपनी भीतरी सूर्य को जागृत करना, क्योंकि आपके अंदर भी एक सूर्य है, वरना आप शरीर का तापमान कायम नहीं रख पाते, यकीन मानिएगा। तो सूर्य क्रिया में दूंगा जिससे चीजें अपने आप बेहतर होनी बैठ जाएंगी। अब देखिएगा, ये अंगूठा है, इसके नीचे का भाग शुक्र का पर्वत है। अभी वर्तमान में यहाँ पे पूरी रेखाओं का जाल बन रहा है। जब शुक्र पर्वत पर रेखाओं का जाल बनता है तो ये बताता है कि वर्तमान समय में आपको मानसिक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कहीं ना कहीं आपका जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजर रहा है।
बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद भी वो संतुष्टि प्राप्त नहीं हो पा रही है, वो सुकून नहीं मिल पा रहा है जो वास्तव में मिलना चाहिए। और सुख के भाव में भी कमी हो रहा है, चाहे शारीरिक सुख हो, चाहे मानसिक सुख हो, चाहे परिवार का सुख हो, चाहे दाम्पत्य जीवन का सुख हो, उस सुख का पूर्ण रूप से आप भोग नहीं कर पा रहे हैं। हाँ, यहाँ पे वर्टिकल लाइनें भी हैं, ये बता रही हैं कि आपके प्रति वास्तव में आपका कार्य के प्रति जुझारूपन है। जिस कार्य को आप हाथ में लेते हैं जब तक पूरा नहीं हो जाता छोड़ते नहीं हैं। आपका निम्न मंगल यहाँ पे दूषित है, कहीं ना कहीं जीवन में आपके ब्रेन में कंफ्यूजन की स्थिति, दुविधा की स्थिति, डिसीजन लेने की क्षमता में असर ये डाल रहा है। और मंगल के प्रभाव के कारण ये दूषित हो जाता है तो क्षण भंगुर वाला गुस्सा पैदा करता है। ये दूषित हो जाता है तो जमीन जायदाद का जो लाभ व्यक्ति को प्राप्त होना चाहिए वो बड़ी देर से होता है। इसका प्रभाव हृदय रेखा पे पड़ता है तो दाम्पत्य जीवन का सुख प्राप्त नहीं कर पाता है व्यक्ति। उसमें कहीं ना कहीं परिस्थितिवश कठिनाइयां आ जाती हैं, उलझन आ जाती हैं। और इस प्रकार से तिल या क्रॉस इस प्रकार से इस उच्च मंगल पे हो तो कोर्ट कचहरी वगैरह का मामला भी झेलना पड़ता है। ये ठीक है, बाकी मानी कहीं ना कहीं पराक्रम है आपके अंदर, एनर्जेटिक स्वभाव वाला व्यक्तित्व है। अब मैं सबका एक ही उपाय दूंगा, इस तरह से उपाय दूंगा, आप करें और उसका लाभ प्राप्त करें। ये साधारण भाव में बैठे हुए हैं बृहस्पति जी, और वर्तमान में इस अवस्था में आपके अंदर ये साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य सा व्यक्तित्व देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। हाँ, हंसमुख स्वभाव रहेगा, देखा जाए तो दयालु और परोपकार की भावना रहेगी। आर्थिक पक्ष लगभग ठीक ठाक रहेगा, यश की प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव बना रहेगा। स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाले होंगे। शनि शनि कहीं ना कहीं इस प्रकार से हर जगह पे बकरी होता हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे उभरा हुआ दिखाई दे रहा है। जब शनि इस प्रकार से हो तो बेवजह की चिंताएं व्यक्ति के जीवन में आ जाती हैं या कोई ऐसी वजहें बन जाते हैं जिससे तनाव की स्थिति रहे, खुशहाली व्यक्ति के जीवन से दूर चलती जाए और जिसके कारण कार्यों में रुकावट आए।
धन है, मान प्रतिष्ठा है, पद प्रतिष्ठा है, सभी चीज़ों में ये कमी को दिखाता है जीवन काल में। बहुत ज़्यादा असर तो नहीं पड़ रहा है, लेकिन कुछ ज़रूर पड़ रहा है। सूर्य के बारे में हमने बता दिया है। बुध भी बहुत अच्छा नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे जो है धूमिल है तो धूमिल ये अपना प्रभाव दे रहा है। चंद्रमा के बारे में हमने पहले बता दिया है। देखा जाए तो मैंने आपकी पूरी हथेली का विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से आपको भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही बहुत अच्छा रहेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।